वैक्सीन की एक डोज लगाना बेहद जरूरी है और कई जगह तो वैक्सीनेशन का फाइनल सर्टिफिकेट दिखाने पर ही आपको रोजमर्रा के इस्तेमाल में आने वाली चीजें मिल सकेंगी।
हम लोगों ने निर्णय निर्णय किया है कि तीस तारीख के बाद से यहाँ।
मध्य प्रदेश सरकार ने ये फैसला लिया है कि उन उपभोक्ताओं को राशन नहीं दिया जाएगा, जिन्होंने अभी तक वैक्सीन का पहला या दूसरा टीका नहीं लिया है। यानी अब कोरोना वैक्सीनेशन का प्रमाण पत्र दिखाकर ही राशन मिलेगा। मध्य प्रदेश में इन दिनों शिवराज सरकार लोगों को ज्यादा से ज्यादा कोरोना वैक्सीन देने की योजना पर काम कर रही है। खासकर जिन्होंने सेकंड डोज नहीं लिए हैं, उन पर फोकस कर रही है। अब इसे लेकर सरकार और सख्त हो गई है। दरअसल सरकार ने ये फैसला लिया है कि उन उपभोक्ताओं को वैक्सीन के दोनों डोज लगवाएंगे तभी मिलेगा राशन। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के प्रमुख सचिव फैज अहमद किदवई ने जिला आपूर्ति अधिकारी को जारी आदेश में कहा है कि 18 साल से ज्यादा उम्र के उन उपभोक्ताओं को नजदीकी अस्पताल में वैक्सीनेशन के लिए भेजा जाए, जिन्होंने अभी भी तक वैक्सीन का पहला या दूसरा डोज नहीं लगवाया है। साथ ही उन्होंने कहा है कि बार बार बोलने के बाद भी अगर वे टीका नहीं लगवाएं तो उनका नाम, मोबाइल नंबर और पता दर्ज कर कंट्रोल संचालक स्वास्थ्य विभाग को जानकारी भेजें। उपभोक्ताओं को बताएं कि वे वैक्सीन के दोनों डोज लगवाएंगे तभी उन्हें राशन मिलेगा। आपको बता दें कि बुधवार से मध्य प्रदेश में 100% कोरोना टीकाकरण के लिए 10 नवंबर से महाअभियान शुरू हो चुका है। जो लोग वैक्सीन लगवाने के लिए केंद्रों पर नहीं पहुंच रहे हैं, अब सरकार के नए नियम से ऐसे लोगों को अब वैक्सीनेशन कराना ही पड़ेगा। इससे पहले मुख्यमंत्री शिवराजसिंहचौहान ने निर्देश दिए थे कि हर जिले के डीएम 25 दिसंबर तक कोरोना का दूसरा डोज लगाने के लिए दिन का लक्ष्य निर्धारित करें। प्रदेश में अब 17, 24 नवंबर और 1 दिसंबर को टीकाकरण का महाअभियान चलाया जाएगा। 17 दिसंबर को टीकाकरण की स्थिति की जिलावार पुनः समीक्षा की जाएगी। News edit by Mohan Kushwaha, Kunwar Kothari.